दोस्तों, आज मैं फिर आप लोगों के लिए एक बेहतरीन जॉब वैकेंसी लेके आया हूँ। दोस्तों, अगर आप भी टेंथ या 12th पास हैं और अगर आप फ्रेशर हैं और आपकी एज 18 प्लस है तो आप इस जॉब के लिए आसानी से आवेदन कर सकते हैं। और दोस्तों, सबसे बड़ी बात यह है कि इस जॉब को पाने के लिए आपको कहीं पर भी किसी को भी एक भी रुपया नहीं देना है। दोस्तों, आप एकमात्र इंटरव्यू पास करके इस जॉब को आसानी से पा सकते हैं। तो दोस्तों, हमारे इस मेहनत के लिए इस वीडियो को एक लाइक कर दें और रोज़ाना जॉब से संबंधित और भी वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्त लोगों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दें।
दोस्तों, पहला जो कंपनी है वह है आपका Esaf Small Finance Bank, दूसरा जो कंपनी है वह है आपका Save Microfinance और तीसरा जो कंपनी है वह है आपका चैतन्य फाइनेंस। दोस्तों, Esaf Small Finance Bank की तरफ से फील्ड ऑफिसर पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाली गई है और इस पोस्ट के लिए जो एज रखा गया है वो आपका 20 साल से लेकर 30 साल के अंदर आपका एज होना चाहिए। दोस्तों, इस पोस्ट के लिए जो क्वालिफिकेशन रखा गया है वो आपका टेन प्लस टू रखा गया है और इस पोस्ट के लिए फ्रेशर लोग अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, Save Microfinance की तरफ से चार अलग अलग पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाली गई है। दोस्तों, पहला जो पोस्ट है वह है आपका सीआरओ का, दूसरा जो पोस्ट है वह है आपका सीनियर सीआरओ का, तीसरा जो पोस्ट है वह है आपका ब्रांच मैनेजर का और चौथा जो पोस्ट है वह है आपका सीनियर ब्रांच मैनेजर का। दोस्तों, सीआरओ और सीनियर सीआरओ पोस्ट के लिए जो क्वालिफिकेशन रखा गया है वो आपका टेन प्लस टू रखा गया है। सीआरओ पोस्ट के लिए जो एज रखा गया है वो आपका अठारह साल से लेकर तीस साल के अंदर आपका एज होना चाहिए। दोस्तों, सीनियर सीआरओ पोस्ट के लिए जो एज रखा गया है वो आपका अठारह साल से लेकर तैंतीस साल के अंदर आपका एज होना चाहिए। दोस्तों, सीआरओ पोस्ट के लिए फ्रेशर और सीनियर सीआरओ पोस्ट के लिए आपके पास कम से कम छः माह का एक्सपीरियंस होना चाहिए। दोस्तों, ब्रांच मैनेजर और सीनियर ब्रांच मैनेजर पोस्ट के लिए जो क्वालिफिकेशन रखा गया है वो आपका ग्रेजुएशन रखा गया है और इस पोस्ट के लिए जो एज रखा गया है वो आपका मैक्सिमम पैंतीस साल आपका एज होना चाहिए। दोस्तों, इस पोस्ट के लिए आपके पास कम से कम एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए ब्रांच मैनेजर पोस्ट पर काम करने का। दोस्तों, चैतन्य फाइनेंस की तरफ से कस्टमर रिलेशनशिप एजुकेटिव पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाली गई है और इस पोस्ट के लिए जो क्वालिफिकेशन रखा गया है वो आपका टेन प्लस टू रखा गया है और इस पोस्ट के लिए फ्रेशर लोग अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, इस पोस्ट के लिए जो एज रखा गया है वो आपका अठारह साल से लेकर अट्ठाईस साल के अंदर आपका एज होना चाहिए और इस पोस्ट के लिए अप्लाई करने के लिए आपके पास Aadhaar card, PAN card, driving licence, passport size photo और एक बाइक, दोस्तों ये सारे चीज़ आपके पास होने चाहिए, तभी जाकर दोस्तों आप इस पोस्ट के लिए आसानी से अप्लाई कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं Esaf Small Finance Bank के इंटरव्यू डेट और एड्रेस की। दोस्तों, Esaf Small Finance Bank के इंटरव्यू डेट और एड्रेस की अगर हम बात करें तो आपका जो इंटरव्यू का पहला एड्रेस है वह आपका जमालपुर, खगड़िया डिस्ट्रिक्ट, बिहार का। और दोस्तों, इंटरव्यू का जो डेट है वह है आपका तीस मई 2022। दोस्तों, दूसरा जो इंटरव्यू का एड्रेस है वह है आपका बखरी, बेगूसराय डिस्ट्रिक्ट, बिहार का। और दोस्तों, इंटरव्यू का जो डेट है वह है आपका इकतीस मई 2022। दोस्तों, Save Microfinance के इंटरव्यू डेट और एड्रेस की अगर हम बात करें तो आपका जो इंटरव्यू का पहला एड्रेस है वह है आपका सीतामढ़ी, बिहार का। और दोस्तों इंटरव्यू का जो डेट है वह आपका 5 जून 2022। दोस्तों दूसरा जो इंटरव्यू का एड्रेस है वह आपका मुजफ्फरपुर बिहार का। और दोस्तों इंटरव्यू का जो डेट है वह आपका 18 जून 2022। दोस्तों तीसरा जो इंटरव्यू का एड्रेस है वह आपका बेतिया वेस्ट चंपारण बिहार का। और दोस्तों इंटरव्यू का जो डेट है वह आपका 23 जून 2022। दोस्तों चैतन्य फाइनेंस के इंटरव्यू डेट और एड्रेस की अगर हम बात करें तो आपका जो इंटरव्यू का एड्रेस है वह आपका सीवान डिस्ट्रिक्ट बिहार का। और दोस्तों इंटरव्यू का जो डेट है वह आपका 31 मई 2022 सुबह के साढ़े दस बजे से आप अपना इंटरव्यू देने के लिए जा सकते हैं।